अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करते हो आप लोग सब खैरियत से होंगे। एक भाई आ, पाकिस्तान का भाई, वो भाई मेरे को कमेंट किया, भाई मैं आ, सऊदी अरब आ रहा हूँ support Gate Company में, तो मेरे को एजेंट ने बोला सोलह सौ रियाल Salary और नौ सौ डिलीवरी, और कंपनी जो लेबर भाई वो लेबर को Salary कितना, जो लेबर जो हैंडलर लेबर का जो काम करता है उस कंपनी में, support gate solution logistic company, तो उस कंपनी का लेबर को बंदा को कितना Salary. और जो भाई कोरियर का, जो भाई पूछा मैं कोरियर का काम में आ रहा हूँ, तो कोरियर का बारे में उसको एजेंट ने बोला नौ सौ डिलीवरी करना होगा। और उस भाई को एजेंट ने बोला, जिसका थ्रू आ रहा है वो वो एजेंट ने उसको बोला नौ सौ डिलीवरी करना होगा महीना में, और सोलह सौ रियाल बेसिक Salary और ड्यूटी आठ घंटा। और नौ सौ डिलीवरी करने के बाद जो इंसेंटिव मिलेगा, नौ सौ डिलीवरी करने के बाद पूरा हो जाएगा तो आपको दो सौ रियाल मिलेगा। और नौ सौ डिलीवरी करने के बाद कितना मिलता है, एक पैकेज डिलीवरी करोगे एक्स्ट्रा तो कितना मिलेगा, एजेंट ने ऐसा बोला। देखो जो saudi arabia में support Gate Company है और बहुत सारा भाई काम कर रहा है, इंडिया का, बांग्लादेश का, पाकिस्तान का भाई ज़्यादा कर रहा है सपोर्ट गेट में। देखो support Gate Company में वो सिस्टम में काम कर रहा है कंपनी, दो सिस्टम में, एक जो फ्री वीसा में है, इधर जो आज़ाद वीसा में है, वो भाई लोग क्या कर रहा है, support Gate Company में आके कांटेक्ट करके आईडी बना के वो भाई आ, कुछ डिपॉजिट करना होगा। अगर उस support Gate Company में काम करोगे तो आपको एक महीना डेढ़ महीने का Salary और बा एक हज़ार रियाल डेढ़ हज़ार रियाल, जैसा नून कंपनी में काम कर रहा था उस भाई मेरे को बोला एक हज़ार रियाल डिपॉजिट करना पड़ता है उधर। तो इधर भी सेम, अगर आप नया बंदा आओगे तो आईडी बनाने के लिए और कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट करना होगा, एक महीना का हो सकता है, डेढ़ महीना का जो Salary आपका जो काम करोगे वो आपको स्टॉप रखेगा, खुद रख लेगा, बाद में जाने के टाइम आपको पूरा जो हिसाब किताब है पूरा आपको दे जाएगा, क्योंकि बहुत महंगा सामान आप डिलीवरी करोगे, आप लेके चला जाओगे तो आपका वो पैसा के ऊपर और आईडी पूरा सब कुछ आपका ऊपर कंपनी रखेगा, लेकिन इसको टर्म एंड कंडीशन जो है वो करना मानना पड़ेगा। तो ऐसा ही था, वो जो फ्री वीसा आज़ाद वीसा में काम कर रहा है वो भाई, उसका काम एक डिलीवरी करोगे तो नौ रियाल मिलेगा बस। और दिन में आप तीस डिलीवरी करो, चालीस डिलीवरी करो, पचास डिलीवरी करो, वो आपका मर्जी और कंपनी के ऊपर जो पैकेज मिलता है। तो ज़्यादा डिलीवरी होता है, ज़्यादा काम ज़्यादा पैकेज मिलेगा तो ज़्यादा डिलीवरी। वो जो आज़ाद वीज़ा में काम कर रहा है उसका बारे में बोला। और जो भाई खुद कंपनी में आ रहा है, support gate logistic company में, तो उस भाई को सोलह सौ रियाल Salary आपको एजेंट ने बोला। इधर जो भाई काम कर रहा है सोलह सौ रियाल सोलह सौ रियाल ही Salary, कोई मुश्किल नहीं। जो नया बंदा आ रहा है उसको सोलह सौ रियाल Salary दे रहा है कंपनी। कंपनी काम कर रहा है, आ, बहुत सारा भाई काम कर रहा है, नया नया आया काम कर रहा है, ज़्यादा दिन नहीं हुआ उसका, तीन महीना चार महीना, किसी को पाँच महीना। और जो भाई एक साल डेढ़ साल से काम कर रहा है वो थोड़ा पुराना हो गया, उसका Salary मेरा ख्याल से ज़्यादा, क्योंकि वो पहले पहले कांटेक्ट किया। और जो नया बंदा आ रहा है उसको सोलह सौ रियाल Salary और टारगेट उस रियाल, लेकिन इधर जो भाई काम कर रहा है उसको आठ सौ डिलीवर आठ सौ डिलीवरी। आपका ये जो एजेंट जा थोड़ा आ रहा हो, जिसका थोड़ा आ रहा हो, वो आपको नौ सौ बोला, लेकिन इधर जो भाई काम कर रहा है वो आठ सौ पैकेज डिलीवरी कर रहा है दिन आ, महीना में। दिन में आपका थर्टी वन तीस बत्तीस ऐसा पैकेज डिलीवरी करना होगा। देखो जो भाई काम कर रहा है सपो आज़ाद वीसा में, वो भाई क्या मालूम जिस दिन पैकेज मिलता है ज़्यादा तो फिफ्टी सिक्सटी। मैं तो एक भाई को देखा सत्तर पीस भी लेके गया, सत्तर पीस लेके गया, साठ पीस, पंचानवे पीस, पचास पीस, हाँ पच्चीस piece, fifty five piece delivery किया। अगर आप काम करोगे पैसा आएगा, इधर काम करोगे और पैसा आएगा। कभी कभी रिटर्न आता है सामान, कस्टमर फ़ोन नहीं रिसीव करेगा तो रिटर्न लेके आता है, बाद में दूसरा दिन उसको डिलीवरी करता है। तो ऐसा ही काम अगर support Gate Company में आओगे तो आपको सोलह सौ रियाल Salary मिलेगा और कंपनी के तरफ से आपको रूम मिलेगा और कंपनी तरफ से आपको गाड़ी मिलेगा। मैं आपको गाड़ी दिखा रहा हूँ कैसा गाड़ी मिलेगा। ऐसा वाला आप support Gate Company में आओगे तो ऐसा वाला गाड़ी मिलेगा। तो ऐसा वाला देखो एक बार, ये वाला गाड़ी आपको मिलेगा। ओके, आने आने जाने के लिए आपको टिकट मिलेगा और सोलह सौ रियाल Salary बोल दिया और आठ घंटा ड्यूटी। देखो जो support Gate Company में काम कर रहा हो और कोई भी कंपनी हो, डी एच एल हो, एरामेक्स हो, फेडेक्स हो, समसा एक्सप्रेस हो, कोई भी कंपनी में अगर आप कोरियर का काम करोगे तो उसका आठ घंटा ड्यूटी है। लेकिन आठ घंटा ड्यूटी आप छः घंटा में भी कर सकते हो और दस घंटा भी, भी कर सकते हो, क्योंकि आप ज़्यादा काम करोगे तो इधर ज़्यादा पैसा आता है। लेकिन आपको टारगेट पूरा करना होगा। कितना टारगेट? आठ सौ, आठ सौ, किसी को साढ़े सात सौ, किसी को नौ सौ। और दूसरा कंपनी का बात कर रहा हूँ, कोरियर का, जो कोरियर में काम कर रहा है उसको उसका बात कर रहा हूँ। लेकिन support Gate Company में अभी तक जो भाई काम कर रहा है उसको आठ सौ महीना में आठ सौ डिलीवरी और दिन में आपको जितना आएगा डिवाइडेड करोगे तो twenty six and eighty thirty one thirty two ऐसा अप्रॉक्स ऐसा आएगा। ऐसा डिलीवरी करना होगा आपको।
टारगेट पूरा कर लोगे तो आपको दो सौ रियाल एक्स्ट्रा मिलेगा, ऐसा कंडीशन। और कंपनी बहुत सारा भाई काम कर रहा है, अगर आपका मर्जी आप आओगे तो देखो सोलह सौ रियाल Salary. और काम आपका ड्राइविंग का काम करना पड़ेगा, कस्टमर को कॉल करना पड़ेगा, अरबी में बात करना पड़ेगा। अरबी नहीं है तो आपको इंग्लिश इंग्लिश होना चाहिए, क्योंकि saudi arabia में सेवेंटी एटी परसेंट बंदा इंग्लिश मालूम। जो भाई बूढ़ा हो यंग हो पूरा बंदा को इंग्लिश मालूम। इंग्लिश में बात करोगे तो इंग्लिश में वो समझ जाएगा। और फ़ोन में कॉल करना, व्हाट्सअप चलाना, व्हाट्सअप में लोकेशन देना और उसको लोकेशन मांगना, ऐसा काम अगर आओगे ऐसा सिस्टम। और हफ्ता में एक दिन छुट्टी मिलेगा, कंपनी का काम ज़्यादा हो जाएगा तो फ्राइडे भी आपको काम मिलेगा। अगर एक दिन फ्राइडे करोगे तो अस्सी रियाल एक सौ रियाल मिलेगा। ओके, कंपनी अच्छा है, काम कर रहा है, बहुत सारा भाई काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं। और फ्राइडे काम करोगे, कभी कभी फ्राइडे भी हो सकता है, लेकिन वो काम ज़्यादा हो जाएगा, कंपनी का काम पैकेज ज़्यादा हो जाएगा तो फ्राइडे भी बुलाएगा। अगर आप फ्राइडे काम करोगे तो आपको अस्सी रियाल एक सौ रियाल मिलेगा एक्स्ट्रा। जो भाई लेबर का काम कर रहा है, जो लेबर हैंडलर का काम कर रहा है, उसको आठ घंटा ड्यूटी भाई, उसका आठ घंटा ड्यूटी और Salary उसका चौदह सौ सोलह सौ रियाल, सॉरी पंद्रह सौ रियाल Salary उसका, पंद्रह सौ रियाल Salary. और रूम आपका, रूम कंपनी का नहीं है। रूम अगर कंपनी का है लेकिन कंपनी का रूम में अगर रहोगे तो आपका Salary ढाई सौ रियाल कटिंग करेगा, पंद्रह सौ रियाल से ढाई सौ रियाल कटिंग करेगा। ओके, और खाना खुद का, आठ घंटा ड्यूटी और रूम आपका खुद का, कितना देगा? पंद्रह सौ रियाल, चौदह सौ पचानब्बे नब्बे ऐसा मिलेगा आपको टोटल Salary मिलके, खाना रहना रूम आपका सब कुछ खुद का, एकामा जस्ट कंपनी का, ड्रेस वगैरह और जो मेडिकल इंश्योरेंस वो भी कंपनी का, कंपनी प्रोवाइड करेगा, सारा कुछ प्रोवाइड करेगा। अगर रूम अगर कंपनी का लोगे आप तो आपका ढाई सौ रियाल कटिंग करेगा पंद्रह सौ रियाल से। ओके, और अगर आप रूम नहीं लोगे तो सऊदी में जो रूम रेंट होता है साढ़े सात सौ आठ सौ रियाल एक रूम का, और एक बंदा एक रूम में चार बंदा तीन बंदा आ जाता है, लेकिन डेढ़ सौ रियाल डेढ़ सौ रियाल दो सौ रियाल में अच्छा रूम मिलेगा आपको। डेढ़ सौ रियाल चार पाँच बंदा रहोगे एक रूम में तो एक सौ बीस एक सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ रियाल में आपका रूम मिल जाएगा। ओके, तो मैं सजेस्ट करूँगा आपका खुद का रूम ले लो और ढाई सौ रियाल ले लो, पंद्रह सौ रियाल चौदह सौ पचानब्बे रियाल ले लो, और जो भाई उधर काम कर रहा है उसका साथ एडजस्ट करके एक सौ बीस डेढ़ सौ में आपका करंट भी पूरा सब कुछ आ जाएगा डेढ़ सौ रियाल में। अगर ऐसा ही था। और दूसरा कोई कंपनी का बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए और कौन सा कंपनी में आ रहा हो, आपको एजेंट क्या बोला, कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, और जानकारी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। ओके।
मेरा चैनल में नया हो तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। सब्सक्राइब करो नहीं करो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कमेंट करो कौन सा कंपनी में आ रहा हो, एजेंट ने क्या बोला आपको, कितना घंटा ड्यूटी बोला, कितना Salary दे रहा है कंपनी, एजेंट ने क्या बोला, ये मेरे को कमेंट करो। क्योंकि मेरा इधर बहुत सारा भाई के साथ बातचीत होता है, होटल में खाना खाता हूँ एक साथ, और बहुत सारा कंपनी का भाई वो होटल में आता है, इसलिए उसका भी उसका साथ भी बातचीत करता हूँ मैं, इन्फॉर्मेशन लेता हूँ। देखो।